हे गाइस, दोस्तों एक बड़ी अपडेट आ रही है फिंगरप्रिंट सिक्योरिटी, जो हम fingerprint scanning देते हैं स्मार्टफोन्स में, उसको लेकर के बायोमेट्रिक सिक्योरिटी से रिलेटेड न्यूयॉर्क रिसर्चर्स ने इस पे अपना एक अपडेट दिया है। चलिए टॉपिक स्टार्ट करने से पहले I would like to request कि अगर अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, Onlyusefuls को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और उसके बगल वाला नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा दें, वो सबसे ज़रूरी बात होती है। चलिए शुरू करते हैं और अपडेट मैं बताता हूं आपको। जो न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी के रिसर्चर्स का कहना है कि बायोमेट्रिक हम टूल्स का यूज़ कर रहे हैं, फिंगरप्रिंट स्कैनर्स का यूज़ कर रहे हैं और ख़ास करके जो स्मार्टफोन में हम यूज़ कर रहे हैं तो वो फुल्ली सेफ नहीं है। 5 लोगों में से एक लोगों का वो तोड़ा जा सकता है, जो हैकर्स हैं वो तोड़ सकते हैं। वैसे टूल उन्होंने डिज़ाइन कर लिया है, वैसे टूल डिज़ाइन किया जा सकता है, अगर नहीं भी किया है तो ऐसा किया जा सकता है। और इसके पीछे का रीज़न उन्होंने बताया कि जो हम फिंगर इंप्रेशन देते हैं या थंब इंप्रेशन देते हैं उस टूल पे, उस बायोमेट्रिक मशीन पे, तो पार्शियल ही उसका छाप आ पाता है, पूरी उंगली का छाप नहीं आ पाता है। और जो पार्शियल फिंगर इंप्रेशन होता है वो मैक्सिमम लोगों का सेम होता है, बहुत सारे लोगों का एक टाइप का ही उसमें से डिज़ाइन बना रहता है। जो इंप्रेशन होता है ना, पार्शियल इंप्रेशन, मतलब कि अंशतः कुछ भाग ही आ पाता है, और वो जो कुछ भाग होता है कई लोगों का एक समान होता है, और उसी का फ़ायदा उठा करके मशीन लर्निंग एल्गोरिदम का यूज़ करके और Neural network का यूज़ करके उन्होंने ऐसा प्रोग्राम डेवलप कर लिया है कि आपके जो बायोमेट्रिक मशीन है, बायोमेट्रिक टूल हो, उसको धोखा दिया जा सकता है, है ना। ऐसा स्टिकर वो बना दिया है उन्होंने, उसको नाम दिया है Master print. जैसे मास्टर की आता है लॉक्स के लिए एक चाबी है, उससे बहुत सारे ताले खोले जा सकते हैं, वैसे ही Master print से हम बहुत सारे स्मार्टफोन को थ्रू बायोमेट्रिक इंटरफेस अनलॉक कर सकते हैं। तो अगर आप ये सोच रहे हो कि मेरा जो स्मार्टफोन है बायोमेट्रिक, उसे बायोमेट्रिक तरीके से लॉक किया हूँ तो सेफ़ है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो उसके लिए हमें क्या करना है, हालांकि जो डेवलपर्स हैं, स्मार्टफोन के डेवलपर्स हैं या जो ये टूल्स डिज़ाइन कर रहे हैं, उनके लिए मेन खास करके ये एडवाइजरी जारी की गई है, अपडेट्स दिया गया है कि आप अपने मशीन को उस तरीके से अपडेट करो, है ना। लेकिन हमें क्या करना चाहिए अपनी तरफ से, जब तक उस टाइप के मशीन, उस टाइप का क्या कहते हैं, सॉफ्टवेयर नहीं आता है, तब तक हम जब इम्प्रेशन सिक्योरिटी के लिए दे रहे हैं तो ऐसा करें कि पूरा पूरा हमारा फिंगरप्रिंट का छाप आ जाए, पार्सली ना दें, पूरा का पूरा उस पर आ जाए, तो हमारे चांसेस कम हो जाएंगे अनलॉकिंग के। चाहे वो स्मार्टफोन हो, चाहे दरवाजे के लिए बायोमेट्रिक हो, चाहे कहीं भी हम बायोमेट्रिक अपना सिक्योरिटी के लिए आइडेंटिफिकेशन दे रहे हैं, तो हमें पूरा थंब इंप्रेशन यूज़ करें, पूरी तरह से फिंगरप्रिंट को लगाएं, ताकि पूरा का पूरा छाप आपकी उंगली का आ जाए। ये थी ज़रूरी सूचना आप लोगों के लिए। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, कमेंट जरूर करें। Thank you for watching this.